बच्चन परिवार की बहू ऐश्वर्या राय बच्चन के बालों को लेकर बहस छिड़ गई है। कहा जा रहा है कि ऐश्वर्या राय गंजी हो गई है, इसे छिपाने के लिए वो विग पहनने लगी है। कुछ लोगों ने ऐश्वर्या राय की इस विग को पकड़ लिया है। दरअसल मिस वर्ल्ड होने के बावजूद ऐश्वर्या राय लंबे समय से हेयर स्टाइल में कोई बदलाव नहीं कर रही है। लंबे समय से उन्हें इसी पार्टीशन वाले लुक में देखा जा रहा है। हाल ही में ऐश्वर्या डिजाइनर मनीष मल्होत्रा की दिवाली पार्टी में अपने पति अभिषेक बच्चन के साथ इसी लुक में पहुंची, लेकिन यहाँ के अलग लाइटिंग की वजह से लोगों का ध्यान उनके बालों पर चला गया। कई लोगों का कहना है कि ऐश्वर्या अपने बालों की खूबसूरती खो रही हैं, अब वो गंजी हो रही हैं, इसीलिए उन्होंने विग लगाना शुरू किया है। एक शख्स ने ऐश्वर्या के बालों पर कमेंट करते हुए लिखा है कि ऐश्वर्या विग पहनती हैं, बालों का पार्टीशन पाउडर से भरा दिख रहा है। तो वहीं एक शख्स ने हाँ में हाँ मिलाते हुए और किसी ने लिखा कि उन्होंने बालों को फिक्स करने के लिए स्प्रे का इस्तेमाल किया है। वहीं एक और ने बोला कि ऐश्वर्या के बालों में जो वाइटनेस दिख रही है वो हेयर फिक्सिंग की वजह से हो सकती है। वहीं दूसरी तरफ कई लोगों ने ऐश्वर्या को अपना स्टाइल बदलने की सलाह दे डाली। लोगों ने कहा कि बच्चन परिवार की बहू को अपना स्टाइल बदल लेना चाहिए, क्योंकि लोग अब उनके एक ही तरह के लुक से बोर हो चुके हैं। बता दें कि सिर्फ ऐश्वर्या ही ट्रोलिंग का शिकार नहीं हुई हैं, अभिषेक बच्चन के लुक को लेकर भी लोगों ने खूब मजाक उड़ाया है। एक शख्स ने अभिषेक के लुक को देखकर लिखा, ऐश्वर्या राय वाला सूट पहनकर क्यों आया है? तो वहीं एक ने बोला कि अभिषेक ने क्या चोर बाजार से कपड़े पहनकर खरीदे हैं। तो दोस्तों, ऐश्वर्या राय और अभिषेक बच्चन के इस लुक के बारे में आपका क्या कहना है? अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।